नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Poco X3। दोस्तों आपको पता होगा कि Poco X3 जो है वो MIUI 12 के साथ मिल जाता है। मतलब आपको यहाँ पे कुछ नए नए फीचर्स यूज़ करने का मौका मिलता है। जैसे आप कैमरे में जाते हो तो आपको यहाँ पे मोर में क्लोन का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आप अपने क्लोन अपने फ़ोटोज़ में दिखा सकते हो। आप जब फ़ोटो क्लिक करते हो तो आपकी फ़ोटोज़ में आप अपने एक साथ चार क्लोन दिखा सकते हो, और अगर आप वीडियो शूट करते हो तो आप वीडियो में अपने एक साथ दो क्लोन दिखा सकते हो। जब आप वीडियो शूट करते हो तो आपको पाँच पाँच सेकंड के दो वीडियो रिकॉर्ड करने पड़ते हैं और इसके बाद दोनों वीडियो मिक्सअप होके आपके क्लोन दिख जाते हैं, दोनों क्लोन एक ही वीडियो में। तो ऐसा लगेगा कि एक ही वीडियो में आप दो दिखाई दे रहे हो, दो क्लोन्स, और फोटो में चार क्लोन्स आप एक साथ क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कुछ सैम्पल्स रिकॉर्ड किए हैं और क्लिक किए हैं और आपको मैं बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से जो अपने Poco X3 में जो क्लोन फोटोज़ है और क्लोन वीडियो है वो क्लिक कर सकते हो और किस तरह से रिकॉर्ड कर सकते हो।
दोस्तों आपको अगर फ़ोटो शूट करना हो तो फ़ोटो पे क्लिक करिए, फिर नीचे एरो होगा उस पर क्लिक करना है। फिर आप पोजीशन ले लीजिए, सबसे पहली पोजीशन। पोजीशन ले लेने पर आपको शटर बटन पे क्लिक करना है। ये हो गई आपकी पहली पिक। फिर आपको दूसरी पोजीशन ले लेनी है ठीक से। फिर पोजीशन लेने के बाद आपको शटर बटन पे क्लिक करना है, ये हो जाएगी आपकी दूसरी पोजीशन। फिर आपको अपनी तीसरी पोजीशन ले लेनी है और पोजीशन लेने के बाद आपको शटर बटन पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको वहाँ पे टिक पे क्लिक करना है और इस तरीके से आपकी जो फ़ोटो है वो सेव हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो मोड सिलेक्ट करना है तो आप वीडियो मोड को सिलेक्ट कर सकते हो। फिर आपको नीचे एरो के बटन पे क्लिक करना है और इसके बाद सबसे पहले आपको अपनी पहली पोजीशन ले लेनी है। आपको याद रखना है वीडियो में आप दो पोजीशन शूट कर सकते हो। पहली पोजीशन मिल जाने के बाद आपको ऐसा साइन दिखाई देगा ऊपर नीचे। फिर आपको शटर बटन पे क्लिक करना है और पाँच सेकंड का जो वीडियो है वो रिकॉर्ड कर लेना है आपके पहले पोजीशन में। और फिर आपको दूसरी एक्टिविटी रिकॉर्ड करने के लिए आपकी दूसरी पोजीशन आपको ले लेनी है जल्दी से। और फिर आपको जो रिकॉर्ड करना है आप उसे रिकॉर्ड कर सकते हो। पोजीशन ठीक से आने पर आपको शटर बटन पे क्लिक करना है और वापस पाँच सेकंड के लिए जो वीडियो होगी वो रिकॉर्ड होगी। आप देख सकते हो वीडियो में। तो पाँच सेकंड की वीडियो रिकॉर्ड होने पर आपका फाइनल आउटपुट मिल जाएगा। आप देख सकते हो इस तरीके से।
तो आप कोई भी पोजीशन ले सकते हो, आप कोई भी एक्टिविटी कर सकते हो वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान। मान लो मुझे वीडियो रिकॉर्ड करना है तो मैं पहली पोजीशन लेके पाँच सेकंड का एक वीडियो रिकॉर्ड कर लूँगा और फिर दूसरी पोजीशन लूँगा आराम से। आपको कोई टाइम लिमिट नहीं होता, आप आराम से दूसरी जो पोजीशन है ले सकते हो। और फिर पोजीशन रेडी होने पर आपको वापस पाँच सेकंड का एक वीडियो रेडी करना है, रिकॉर्ड करना है आपकी एक्टिविटी करके, और फिर आपको आपका फाइनल आउटपुट मिल जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हो वीडियो में। और फिर सेव करने के लिए आपको टिक पे क्लिक करना है लास्ट में।
तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।